Good evening guys, Chandra institute के यूट्यूब चैनल पे दोस्तों मैं आरपी मिश्रा आपका स्वागत करता हूं दोस्तों। तो चलेंगे गाइज, आज की यह प्रैक्टिस शुरू करेंगे। सीटीईटी में लगातार प्रैक्टिस का लेवल दोस्तों बढ़ाता चला जा रहा हूं। तो देखेंगे आज की प्रैक्टिस दोस्तों, कुछ बड़े बड़े क्वेश्चन है, बहुत टिपिकल क्वेश्चन है, रियल क्वेश्चन पेपर से। फिर से दोहराता हूं दोस्तों, जो लोग कह रहे हैं कि जूनियर और प्राइमरी के पेपर सॉल्व कराइए, पिछले तीन प्रैक्टिसेज में पेपर से ही क्वेश्चन अलग अलग जगह से ले रहा हूँ। यह ज़्यादा दिन तक दोस्तों रोज़ कर रहा हूँ उसको, मैं सोच रहा हूँ दो तीन दिनों तक, चार दिनों तक और जारी रखूँ, ताकि आप जान पाओ कि जो आपको पढ़ा रहा हूँ मैं आपको पहले ही अपने क्वेश्चंस में ही पढ़ा चुका था। पर ठीक है, अभी हम इसको जारी रखेंगे। और हाँ, इसमें प्राइमरी और जूनियर दोनों के क्वेश्चंस मिक्स हैं दोस्तों, क्योंकि साइकोलॉजी में दोनों का सिलेबस सेम है। बार बार आपको बता रहा हूँ, दोनों का सिलेबस एक ही जैसा है दोस्तों, तो इसलिए परेशान मत हो। बाकी सब्जेक्ट पे आप फोकस करें। आपको हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत और साइकोलॉजी, इन सब का सिलेबस जो है दोस्तों क्या मिलेगा, सेम मिलेगा। चलेंगे एक बार तो देखते हैं। पहला क्वेश्चन, भाषा समझने से संबंधित विकार क्या है? ऑप्शन ए चलाघात, ऑप्शन बी पठन विफलता, मतलब जिसे आप डिसलेक्सिया कहते हो, सी वाक संबद्ध रोग, ऑप्शन डी भाषाघात। देखिए दोस्तों, यह कुछ कैसा है मैं आपको समझाता हूं। भाषा को समझने से संबंधित विकार क्या है? ऑप्शन ए चलाघात, ऑप्शन बी पठन वैफल्य, ऑप्शन सी वाक संबद्ध रोग, ऑप्शन डी भाषाघात। तो दोस्तों अगर देखिए ना, भाषा समझने संबंधी, तो चलाघात दोस्तों जैसे आपको कहीं चोट वोट आ जाती है तो वो तो चलाघात हो गया। डिसलेक्सिया दोस्तों बेसिकली अधिगम संबंधी विफलता है। वाक संबंधी रोग, मैंने दोस्तों याद करिए आपको पिछले ही वीडियो में बताया था कि रोग अलग है, विकार अलग है दोस्तों। बीमारी और विकार में अंतर है दोस्तों। जैसे अब आप समझो, आपका एक एक्सीडेंट हुआ और अब आपका जो, जैसे आपका होता नहीं, क्या बोलते हैं उसको, वोकल कॉर्ड, जिससे आवाज़ निकलती है गले में, अब वो आपका खराब हो गया तो यह बीमारी थोड़ी है दोस्तों, यह तो आपको एक प्रकार का दुर्घटना हुआ, तो इसे हम रोग नहीं कह सकते। इसलिए दोस्तों मुझे यकीन है आप समझ गए हो, इसे दोस्तों भाषाघात कहते हैं। जैसे चोट इत्यादि होने के, जैसे जैसे आप समझो भाषा अवबोधन का संबंधी विकार क्या है। जैसे आप सुनते थे, अचानक एक एक्सीडेंट हुआ, आपके सुनने की क्षमता प्रभावित हुई दोस्तों, आप समझिए। तो अब दोस्तों क्या हुआ, आप कम सुनते हो, इसलिए जब तक तो कोई तेज नहीं बोलता आपको भाषा समझने में दिक्कत होती है, ना कि यह बीमारी है। इसलिए दोस्तों the right answer is D, भाषाघात। Please मुझे बताएंगे कितना साफ सुथरा रहा है। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू पर। निम्न में से कौन सा आलोचनात्मक दृष्टिकोण बहुबुद्धि सिद्धांत से नहीं जुड़ा है? देखेंगे दोस्तों, मतलब आपको ये बताना है कौन सा आलोचनक दृष्टिकोण बहुबुद्धि सिद्धांत से नहीं जुड़ा है। ऑप्शन ए, यह शोध आधारित नहीं है। बी, विभिन्न बुद्ध बुद्धियां भिन्न भिन्न विद्यार्थियों के विभिन्न पद्धतियों की मांग करती हैं। सी, प्रतिभाशाली विद्यार्थी प्रायः एक क्षेत्र में ही अपनी विशिष्टता का प्रदर्शन करते हैं। डी, इसका कोई अनुभवात्मक आधार नहीं है। दोस्तों एक बात तो साफ है, कह रहा है कि कौन सा बहुबुद्धि सिद्धांत है। दोस्तों आपको बहुबुद्धि सिद्धांत बहुत अच्छे से पढ़ाया है दोस्तों, हावर्ड गार्डनर पे मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ाए हैं, तो मैं चाहता हूं कि एक बार इसको ध्यान से देखें। दोस्तों कह रहा है कि यह शोध आधारित नहीं है। जरा सोचिए दोस्तों, अगर शोध आधारित नहीं होता तो वह दस प्रकार की बुद्धि कैसे बताया। याद करिए, गतिक बुद्धि और सा भाषाई बुद्धि, संगीती बुद्धि। उसने ये तो नहीं कह दिया कि लता मंगेशकर के अंदर गतिक बुद्धि पाई जाती, नहीं, उसने तो बताया लता मंगेशकर के अंदर संगीती बुद्धि प्रधान होगी दोस्तों। अर्थात कुछ तो शोध किया होगा, अर्थात यह हमारा उत्तर नहीं है। भिन्न भिन्न बुद्धियां भिन्न भिन्न विद्यार्थियों के लिए विभिन्न पद्धतियों की मांग करती हैं, बिल्कुल सही दोस्तों। जिसको कला सीखना है उसके लिए स्थानिक बुद्धि जरूरी है, जिसको गणित सीखनी है उसके लिए तार्किक गणितीय बुद्धि जरूरी है। मैंने आपको समझाया है। प्रतिभाशाली, इसका कोई अनुभवात्मक, दोस्तों बिना अनुभव के यार कोई थोड़ी होता है दोस्तों। सही उत्तर है दोस्तों, प्रतिभाशाली प्रायः एक क्षेत्र में ही अपनी विशिष्टता का प्रदर्शन करते हैं दोस्तों। यह गलत है दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको याद करिए, आपको समावेशी शिक्षा में पहले ही बताया था कि समावेशी शिक्षा में प्रतिभाशाली विद्यार्थी का अर्थ क्या है कि यह तो आप पे डिपेंड करता है आप इसे कैसे रखेंगे। यह अगर अच्छा करेगा तो वहाँ भी अच्छा करेगा, और आप अगर इसे बुरे कार्य में लगाओगे तो वहाँ भी अव्वल रहेगा दोस्तों। अर्थात यह सभी क्षेत्रों में प्रवीण होता है, जो कि दोस्तों पूरी तरह से गलत है। यह नहीं कहा गया है बहुबुद्धि सिद्धांत में। क्वेश्चन नंबर तीन, देखिए दोस्तों फिर से मजेदार। देखिए दोस्तों, बस है समझ का ही पेपर। बहुबुद्धि सिद्धांत को वैध नहीं माना जा सकता क्योंकि विशिष्ट परीक्षणों के अभाव में भिन्न बुद्धियों का मापन संभव नहीं है। सभी सात बुद्धियों का समान महत्व नहीं होता। डी, यह केवल अब्राहम मैस्लो के जीवन भर के सुदृढ़ अनुभवात्मक अध्ययन पर आधारित है। डी, यह सर्वाधिक महत्वपूर्ण सामान्य बुद्धि जी के अनुकूल नहीं है दोस्तों। दोस्तों अगर देखें तो ऐसे ही उसका उत्तर साफ साफ दिख रहा है, मतलब फिर भी मैं शुरू करता हूं। पहला ऑप्शन बी से देखते हैं दोस्तों, यह सभी सात बुद्धियों को समान महत्व नहीं देता। दोस्तों अगर आप याद करिए मैंने आपको क्या बोला था, सारी एक बार सुन लेंगे। भाषाई बुद्धि, संगीतीय बुद्धि, स्थानिक बुद्धि, तार्किक बुद्धि, जरा सोचिए दोस्तों। और इसके बाद दोस्तों अंतर्वैयक्तिक बुद्धि, अंतःवैयक्तिक बुद्धि। जरा सोचिए, जब ये अलग-अलग लोगों में पाई तो सब में जाती हैं, पर अलग-अलग लोगों में इनमें से अलग-अलग प्रधान होती हैं। तो दोस्तों जिनमें जो प्रधान होगी वो तो उसके लिए सब कुछ होगी ना।
तो जिसमें भी जो होगी यह सारी बुद्धियां सब में अलग अलग मात्रा में, किसी में कम किसी में ज़्यादा होंगी, पर दोस्तों सब की सब समान, ऐसा थोड़ी कि ये ज़्यादा जब होती तो अच्छा रहता। अर्थात सभी बुद्धियां एक प्रकार से समान है दोस्तों। अर्थात ऑप्शन न तो बी हमारा उत्तर है, ऑप्शन सी। मैस्लो से अगर आप इसे सिंपली सोचो दोस्तों, आप, आप क्वेश्चन की बड़ी साइज देकर घबरा जाते हो। यह केवल अब्राहम, बताइए अब्राहम मैस्लो से इसका क्या लेना देना है दोस्तों। जी कारक स्पीयरमैन से, पर अब आपको उत्तर अभी सोच रहे हो कि नहीं यार उत्तर ए बचा है तो उत्तर ए ही होगा, ये तो ऑफकोर्स मैं भी जानता हूँ उत्तर ए होगा, पर यह भी सिद्ध करता हूँ कैसे। देखिए दोस्तों, अब इसमें तो सात दिखा रहा है, मैंने आपको बताया था कि अब यह दस प्रकार की बुद्धियों में विभाजित है। हावर्ड गार्डनर ने अपने सिद्धांत में लगातार बुद्धियों को जोड़ा, पहले सात किया, फिर नौ किया, अब दस हो गया है दोस्तों, कहीं कहीं अभी भी नौ दिखता है। तो आप जरा सोचिए दोस्तों, आप ऑप्शन ए के बारे में क्वेश्चन नंबर तीन के लिए सब लोग कमेंट करेंगे जब व्याख्या दूंगा। विशिष्ट परीक्षणों के अभाव में भिन्न बुद्धियों का मापन संभव नहीं है। बताओ यार, आप दस प्रकार की बुद्धि दोगे और अगर सोचो एक आदमी का परीक्षण करना हो हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि परीक्षण के अनुसार, तो उसे दस बार टेस्ट करना पड़ेगा, एक बार संगीती बुद्धि में, एक बार स्थानिक बुद्धि में। मतलब दोस्तों यह कितना महंगा होगा, मतलब ऐसा परीक्षण बनाना बहुत मुश्किल है जो दस प्रकार की बुद्धि को परीक्षण। तो दोस्तों ये क्या कर रहा है, तो आप समझ रहे हो ऑप्शन यही कह रहा है कि विशिष्ट परीक्षण के अभाव में भिन्न बुद्धियों का मापन दस प्रकार से संभव करना बहुत ही टेढ़ी खीर है। So the right answer is guys A for America. Please comment करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, कक्षा में वैयक्तिक, देखिए दोस्तों एकदम एक सेकंड का उत्तर याद करिए, मैंने आपको ट्रिक क्या बताई दोस्तों, ट्रिक वही चल रही है, मैं थोड़ा इसको छोटा कर रहा हूं बल्कि ताकि आप देख सको, मैं इसको थोड़ा छोटा कर दिया मैंने। कक्षा में वैयक्तिक विद्यार्थियों में अंतर, मतलब दोस्तों कह रहा है कि अगर बच्चों में अंतर है दोस्तों तो किस काम का है। अब देखिए दोस्तों तीन ऑप्शन, मतलब मैं तो कहूँगा आप, आप ऑप्शन भी मत पढ़िए, लाभकारी नहीं है, हानिकारक है, अनुपयुक्त है। मैंने दोस्तों आपको क्या कहा था कि वह प्रश्न तो टच भी मत करना जिसमें वैयक्तिक विभिन्नता को बुरा बताया गया हो, क्योंकि मैंने आपको क्या बोला था कि यह दुनिया चलती ही है वैयक्तिक विभिन्नता से। पर एक बार क्वेश्चन पढ़ेंगे, कक्षा में विद्यार्थियों के वैयक्तिक विभिन्न क्या लाभकारी नहीं है क्योंकि अध्यापकों को विविधपूर्ण कक्षा को नियंत्रित करने की आवश्यकता है। बी हानिकारक है क्योंकि इनसे विद्यार्थियों में परस्पर द्वंद्व उत्पन्न होते हैं। सी अनुपयुक्त है क्योंकि वह सर्वाधिक मंद विद्यार्थी के स्तर तक पाठ्यचर्या के स्थानांतरण की गति को कम करते हैं। डी लाभकारी हैं क्योंकि वे विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक संरचनाओं को खोजने में अध्यापकों को प्रवृत्त करते हैं। दोस्तों मुझे यकीन है दोस्तों कि इसका उत्तर आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं है। इसका उत्तर दोस्तों मैंने बोला था कि ऐसा कोई ऑप्शन आपको टिक नहीं करना है जिसमें वैयक्तिक विभिन्नता को खराब बताया गया है, क्योंकि यह वैयक्तिक विभिन्नता है जो इस सृष्टि को चलाती है। कहने का अर्थ क्या है दोस्तों, एक आदमी, थोड़ा मैं आपको एकदम देहाती भाषा में समझाता हूँ, एक आदमी थोड़ा कम लंबा है, दूसरा आदमी ज़्यादा लंबा है। अब दोस्तों दोनों 25 साल के हैं, क्या दूसरे की लंबाई बढ़ा दोगे क्या? नहीं।
दोनों को शिक्षा उसी प्रकार से दी जाएगी जैसे उनकी क्षमता है। अर्थात एक आदमी का फंडा जरूरी नहीं है कि दूसरे बंदे पे काम करे, इसलिए वैयक्तिक विभिन्नता वरदान है। यही मैंने आपको क्या बोला था कि अगर दुनिया का हर आदमी पुलिस वाला बन जाएगा तो कैसे चलेगा यार, कुछ लोगों का डॉक्टर बनना भी तो जरूरी है, कुछ आदमी का इंजीनियर। दोस्तों विविधता ही सृष्टि के लिए लाभकारी है। मुझे यकीन है आप इसे समझ गए हैं, प्लीज कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच, विद्यालय आधारित आकलन। मैंने दोस्तों बहुत बढ़िया से आपको एक क्वेश्चन लिया था, याद करिए, और बहुत बढ़िया से व्याख्या दी थी। विद्यालय आधारित आकलन क्यों शुरू किया गया था? ऑप्शन ए, राष्ट्र में विद्यालय शिक्षा संगठनों की शक्ति का विकेंद्रीकरण किया जा सके। बी, सभी विद्यार्थियों के संपूर्ण विकास को निश्चित किया जा सके। सी, विद्यार्थियों की उन्नति की बेहतर व्याख्या के लिए उन सभी गतिविधियों के नियमित अभिलेखन हेतु तो अध्यापकों को अभिप्रेरित किया जा सके। डी, विद्यालय अपने क्षेत्रों में विद्यमान अन्य विभिन्न विद्यालयों की तुलना में प्रतियोगिता कर सके। सिंपल सी बातें हैं दोस्तों। मैंने दोस्तों आपको क्या बोला था कि एक ही परीक्षा से, सिंपली दोस्तों ये समझिए दोस्तों, सीटीटी में प्रश्न चेहरा बदल सकता है पर पैटर्न नहीं बदल सकता। और मैंने आपको पैटर्न ही क्या बताया था दोस्तों, याद करिए मैंने क्या बोला था कि दोस्तों केवल साल भर में, जैसे हमारे यूपी या अभी भी हमारे यहाँ काफ़ी एग्जाम ऐसे ही दोस्तों, साल में एकमात्र बोर्ड परीक्षा जैसे दसवीं बारहवीं, अब दोस्तों उसी से सारे नंबर लगभग आज भी घूम रहे हैं। अब तो आजकल तो आपका सीट विद्यालय आधारित आकलन का एक उदाहरण भी लास्ट में दूंगा, पर सुनेंगे। अब दोस्तों देखिए, अगर एक आदमी नकल मार के यूपी बोर्ड की परीक्षा में 99% लाए, क्या आप पता लगा सकते हैं कि उसने सही नंबर पाए हैं या नहीं? नहीं पता लगा सकते, कोई नहीं लगा सकता दोस्तों। अब प्रश्न है कैसे पता लगाएंगे? अब जरा सोचिए दोस्तों, अगर वह विद्यालय में पढ़ने आए, हर महीने टेस्ट हो, और अगर हर महीने वह 99% लाता है तो अपन मानेंगे कि हाँ यार वो नंबर सही लाया है। पर दोस्तों या हर महीने क्या आप बोर्ड परीक्षा कराओगे? नहीं, तो हर महीने टेस्ट कहाँ संभव है आपके स्कूल में। इसलिए दोस्तों एनसीएफ 2005 क्या कहता है कि विद्यालय आधारित आकलन से ही समय रहते बच्चों की कमियों का पता लगाकर उन्हें दूर करके विद्यार्थी को पहले से बेहतर बनाया जा सकता है। इसलिए दोस्तों मुझे यकीन है कि आप समझ गए होंगे। सही उत्तर है दोस्तों बी फॉर बॉम्बे। सभी विद्यार्थियों के, देखिए दोस्तों एक बार आपको लगेगा कि इसका ऑप्शन सी है, बी और ए और डी तो कभी फाइट में थे ही नहीं दोस्तों। विद्यार्थियों की उन्नति की बेहतर व्याख्या करके रिकॉर्ड नहीं करना है। टीचर अपने रजिस्टर में नोट कर लेता है फला आदमी गधा है, फला आदमी बहुत ब्रिलियंट है, इससे क्या होगा यार, हमें सुधार करना है ताकि विद्यार्थियों के संपूर्ण विकास को सुनिश्चित करें। जो लोगों को सी मुझे लग रहा है डाउट हो रहा होगा, अभी की व्याख्या साफ कर देगी। हमको रिकॉर्ड पेपर वर्क करने से कुछ नहीं होगा, एक्शन लेना होगा, और एक्शन कहाँ दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी में। क्वेश्चन नंबर छः चलेंगे दोस्तों।
कक्षा में देखिए मज़ेदार क्वेश्चन है, एक एक डैश है, वहां आपको बताना क्या आएगा। कक्षा में वास्तविक सांसारिक समस्याओं से संबद्ध जटिल परियोजनाओं पर कार्य करते हुए अध्यापक व छात्र एक दूसरे के अनुभवों से परस्पर ग्रहण करते हैं। दोस्तों एक बात तो साफ है दोस्तों कि जब वास्तविक सांसारिक समस्याओं की बात है तो दोस्तों एक बात तो साफ है, केवल पारंपरिक नहीं होगा। अब देखिए आपको बताना है कि इसमें क्या होगा, एक बार आप भी उत्तर भेजिए। कक्षा में वास्तविक सांसारिक समस्याओं से संबंध जटिल परियोजनाओं पर कार्य करते हुए अध्यापक व छात्र एक दूसरे के अनुभवों से परस्पर ग्रहण करते हैं। तो पारंपरिक में तो होगा नहीं दोस्तों, क्योंकि वास्तविक है। केवल रचनात्मक नहीं होगा, अध्यापक केंद्रित होगा ही नहीं दोस्तों, बाल केंद्रित होगा। इसलिए दोस्तों द राइट आंसर इज, मुझे यकीन है आप समझ गए होंगे, सामाजिक भी हो तभी तो वास्तविक होगा, और कुछ नया हो न कि पारंपरिक हो। इसलिए दोस्तों दूसरा वर्ड क्या आएगा, अब आप पढ़ें तो आपको अच्छा भी लगेगा, वैसे भी सब पता चलेगा। सामाजिक रचनात्मक कक्षा में वास्तविक सांसारिक, तभी तो आएगा ना रचनात्मक संबंध से जटिल परियोजना। जटिल परियोजना में नया सॉल्यूशन ढूंढोगे तभी तो रचनात्मक होगा दोस्तों। So the right answer is guys D for Denmark. और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात, प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में समान शैक्षिक अवसर। अब देखिए दोस्तों ये प्रश्न तो मुझे लग रहा है कि सीटीटी के अब तक के सबसे मज़ेदार प्रश्नों में से एक है दोस्तों, और मैं चाहूँगा आप उत्तर दें, फिर मैं थोड़ा आज देर से उत्तर दूंगा। पहले मैं चाहता हूँ आप उत्तर दें दोस्तों, पहले आप उत्तर दें। मैं थोड़ा इसको छोटा कर रहा हूँ, बिल्कुल यस करेक्ट। तो चलते हैं अब इस क्वेश्चन को मैं पढ़ता हूँ। प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में समान शैक्षिक अवसर से क्या मतलब है? आप पक्का धोखा खाएंगे दोस्त, देखेंगे हम। किसी भी जाति धर्म ग्रंथ से होते हुए भी आप समान शिक्षा प्राप्त करें। सी बी समान शिक्षा पाने के बाद अपनी क्षमताओं को सिद्ध कर सकें। सी बिना किसी भेदभाव के समान पद्धतियों और सामग्रियों से शिक्षा प्राप्त करें। वाह रे सी टी टी दोस्तों, आज कहना पड़ा बीच में ही। यहाँ ऐसी शिक्षा पाएं जो उनके लिए अनुकूलतम हो तथा उनके भविष्य के कार्यों में सहायक हो। चलेंगे एक बार दोस्त। <laughs> मैं केवल थोड़ी देर हंसने हंसने वाला हूं, क्योंकि मैं जान रहा हूं आप झांसे में आने वाले हैं। ध्यान रखना दोस्तों, सीटीटी के प्रश्न में कभी नैतिकता में मत पड़ना। आपको अब एक एक ऑप्शन की व्याख्या करता हूं। वैसे आप में से कुछ लोगों के उत्तर सही आ रहे हैं, मैं जानता हूं दोस्तों, कुछ भी करना असंभव नहीं, मैं आपकी क्षमता पर यकीन करता हूं, पर एक बार व्याख्या सुनेंगे। किसी भी जाति पंथ से होते हुए भी, यहां तक ऑप्शन सही है पर लास्ट की लाइन गलत हो गई, समान शिक्षा। यार एक बात बताओ, जब मैं आंख से अंधा हूं, सामने वाला बहरा है, तो हमारी शिक्षा एक जैसे कैसी होगी? उसके लिए ब्रेल लिपि, मतलब ऑप्शन ए में देखिए ध्यान सुनेंगे, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, रंग धर्म से होते हुए भी समान शिक्षा प्राप्त करें, ये गलत है क्या? क्योंकि जिसकी जैसी क्षमता होगी वह शिक्षा, जात धर्म का क्षमता से कोई लेना देना नहीं दोस्तों, इसलिए ऑप्शन ए हमारे पास नहीं है। समान शिक्षा पाने के बाद अपनी क्षमताओं, मैंने तो बोला दोस्तों समान शब्द को तो भूल जाइए, बिना किसी भेदभाव के, यहां तक फिर से अच्छा है, समान पद्धतियों, मैंने यही बोला ना दोस्तों कि मंद बुद्धि है तो उसे प्रदर्शन दिखा दिखा के पढ़ाना पड़ेगा, प्रतिभाशाली है तो उसे इशारे से भी पढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी, ऐसी शिक्षा। अब आप सोचेंगे कि इसमें इसमें कैसे प्रगतिशील शिक्षा है? ऐसी शिक्षा पाएं जो उनके लिए अनुकूलतम हो क्या, तथा उनके भविष्य, मतलब कहने का अर्थ है कि एक बच्चा हिंदी पढ़ के कवि बनना चाहता है दोस्तों, आप कह रहे नहीं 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 बेटा, अरे नहीं नहीं तुम्हारे पापा तो इंजीनियर थे बेटा, तुम तो परिवार की नाक कटवा रहे हो, तुमको तो भैया बनना है तो इंजीनियर ही बनना है, भले तुम बिल्डिंग ऐसी बनाओ पाँच सौ लोग दब के मर जाएं। <laughs> दोस्तों कहने का अर्थ है कि प्रगतिशील का अर्थ है कि आप और माता पिता, मतलब एक टीचर और माता पिता बच्चों पर अपनी रुचि नहीं ला देंगे। मैंने आपको क्या बोला था, विद्यार्थी की क्षमता के अनुसार अनुसार जो उसके लिए अनुकूल होगा वैसी शिक्षा दी जाएगी। प्लीज क्वेश्चन नंबर सात के लिए जितने लोग आज वीडियो देखेंगे ज़्यादातर लोग कमेंट करेंगे, क्या आप क्वेश्चन नंबर सात समझ पाए हो? क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे दोस्तों, भाषा विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र पियाजे द्वारा कमतर आंका गया? ऑप्शन ए आनुवंशिकता, ऑप्शन बी सामाजिक अंतःक्रिया, ऑप्शन सी अहम केंद्रित भाषा, ऑप्शन डी विद्यार्थी द्वारा संक्रियात्मक रचना। हाँ दोस्तों, मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि आनुवंशिकता पे उन्होंने बात ही नहीं की है, तो कम आंकने वाली बात ही नहीं दोस्तों। अहम केंद्रित भाषा पहले ही पढ़ा चुका हूँ, पियाजे का शब्द है, तो कम आंकने वाली बात ही नहीं है। संक्रियात्मक अवस्थाएं आपने पढ़ी है दोस्तों। ऑप्शन बी कौन भूल सकता है? ऑप्शन बी जान है, हार्ट है, सोल है, किसके सिद्धांत का? वाइगोत्स्की के। यह कम आंका जाएगा किसके द्वारा? पियाजे के द्वारा। So I hope you understand दोस्तों, बिना टाइम लिए बता देना चाहूंगा। उन्होंने कहा बच्चे अनुकूलन से सीखते हैं, खुद से क्रिया प्रयोग करके सीखते हैं, समाज से कोई नहीं सीखता, कोई अनुकरण से नहीं सीखता। उन्होंने कहा लोग खुद ट्राई करते हैं, रिस्क लेते हैं। The right answer is guys B for Bombay. I hope you understand. Question number nine दोस्तों, आज बहुबुद्धि सिद्धांत की तो पूरी लॉटरी लग गई है। बहुबुद्धि सिद्धांत पे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं आज। निम एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं पहले, फिर हम ले आएंगे अपना करने का ऑप्शन। देखते हैं, निम्न में से कौन सा निरीक्षण हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत का समर्थन करता है? ऑप्शन ए, मस्तिष्क के एक भाग में हुई क्षति केवल किसी एक विशिष्ट योग्यता को प्रभावित करती है, न कि संपूर्ण को। बी, बुद्धि विश्लेषणात्मक, सृजनात्मक एवं व्यवहारात्मक बुद्धियों की अंतःक्रिया है। सी, विभिन्न बुद्धियां अपने स्वरूप में पदानुक्रमित हैं। डी, अनुदेशन के प्रारूप का निर्माण करते समय अध्यापकों को किसी एक विशिष्ट शैक्षिक नवाचार के सिद्धांत का अनुपालन करना चाहिए। तो अब चलिए एक बार देखते हैं दोस्तों, आपको इसके सारे ऑप्शन अजीब लगे दोस्तों। आज मैंने बहुत टफ क्वेश्चन लिए दोस्तों, पर व्याख्या यही कर रहा हूं ताकि आप, मैंने आपके लेवल को दोस्तों धीरे धीरे बढ़ाया है। मैं चाहता हूं पहले आप बेस समझ जाओ। अब चलिए शुरू करते हैं ऑप्शन ए। बस एक्सप्लेन करिए दोस्तों, कुछ नहीं मालूम है तो भी आप व्याख्या सुन सकते हो बड़े आराम से और खुद भी कर सकते हैं। क्या अगर मस्तिष्क के किसी एक भाग में चोट पहुंचेगी दोस्तों तो ऐसा थोड़ी है यार कि उससे लगभग जीवन का सभी क्षेत्र ही प्रभावित होगा। इसलिए आप समझ ही चुके हैं दोस्तों, ऑप्शन ए हमारा उत्तर नहीं है। बी, आपको याद करिए मैंने विश्लेषणात्मक, सृजनात्मक और व्यवहारात्मक बुद्धियां मैंने आपको बताया था किसकी बुद्धि है। यह बुद्धि है किसकी? यह बुद्धि है रॉबर्ट स्टर्नबर्ग के त्रितंत्र सिद्धांत में तीन प्रकार की बुद्धियां हैं, इनका कोई लेना देना नहीं है किससे, हावर्ड गार्डनर से। किसी में कोई भी बुद्धि हो सकती है, इसमें कोई पद या कोई श्रृंखला थोड़ी है भाई। ठीक है, सचिन तेंदुलकर में अगर गतिक बुद्धि है, रन बनाते समय दौड़ना है उनको, तो लता मंगेशकर में दोस्तों कौन सी बुद्धि है? संगीती बुद्धि है। और हमारे आज के कवियों में कौन सी बुद्धि है? भाषाई बुद्धि है। पर इसका कोई क्रम थोड़ी है, किसी में कोई भी कम या ज़्यादा हो सकती है। अर्थात दोस्तों ऑप्शन सी पर D is the right answer. प्रश्न है कैसे, इसलिए नहीं कि ऑप्शन डी बचा है, ऑप्शन डी कैसे उत्तर एक बार ध्यान सुनेंगे दोस्तों। अलग अलग विषय को पढ़ाते वक्त यही तो कह रहा है कि एक विशिष्ट योग्यता या विशिष्ट बुद्धि को ध्यान में रखना पड़ेगा। जरा सोचिए, अगर गणित की क्लास में पवन सर आपको श्लोक गाकर सुनाए कैसा लगेगा? <laughs> आपको लगेगा आप संस्कृत पढ़ रहे हो या हिंदी पढ़ रहे हो, क्योंकि वह भाषाई बुद्धि का परिचायक है। I hope you understand दोस्तों। तो दोस्तों गणित में चाहिए तार्किक बुद्धि। अगर आपको आशीष सर ईवीएस रोज पढ़ाते हैं सीटीईटी में, अगर वह आपको खूब बढ़िया सुनाए, आपको गणित पढ़ाते नजर आए तो क्या लगेगा? नहीं, उनके अंदर प्राकृतिक बुद्धि होनी चाहिए। पेड़ पौधे विभिन्न प्रजातियों के बारे में आपको पढ़ाएं। तो आपने क्या देखा कि अलग अलग विषय में एक अलग शैक्षिक नवाचार का अनुपालन करना चाहिए दोस्तों। तो I hope, मतलब कहने करते हैं संस्कृत वाले हिंदी वाले में भाषाई बुद्धि प्रधान होनी चाहिए, गणित वाले में विज्ञान वाले में तार्किक बुद्धि प्रधान होनी चाहिए, आपके पर्यावरण वाले में प्राकृतिक बुद्धि प्रधान होनी चाहिए दोस्तों। को, कोई कला सिखा रहा है तो उसमें स्थानिक बुद्धि होनी चाहिए। तो अलग अलग शैक्षिक नवाचार होने चाहिए। सो दो, I hope you understand guys, D is the right answer. Question number दस, योग्यता व योग्यता समूहीकरण के परिप्रेक्ष्य में कौन सा कथन सत्य है? देखिए दोस्तों, पहले तो जान लीजिए योग्यता और योग्यता समूहीकरण क्या है। इसका अर्थ नहीं एक मंद बुद्धि का अलग ग्रुप बनाया जाए, कुशाग्र बुद्धि का अलग ग्रुप बनाया जाए दोस्तों। यह इंसल्ट करने का टारगेट नहीं है, मतलब ये कह रहा है कि अलग अलग योग्यताओं के बच्चों का अलग अलग समूह क्यों बनाना चाहिए। देखते हैं ऑप्शन ए, विद्यार्थी सम समूहों में बेहतर सीखते हैं। बी, अबाध व प्रभावी शिक्षण हेतु कक्षा को समरूपी होना चाहिए। सी, छात्र असहिष्णु होते हैं और अंतरों को स्वीकार नहीं करते। डी, विभिन्न योग्यता वाले समूहों को ग्रहण करने के लिए अध्यापक को बहुस्तरीय शिक्षण अपनाना चाहिए। वैसे दोस्तों मैंने आपको ये सब पहले ही पढ़ा दिया है। विद्यार्थी सम समूहों में बेहतर सीखते हैं, ऐसा तो कहीं नहीं लिखा है दोस्तों। बी, अबाध समरूप, मैंने पहले ही बोला था दोस्तों, समरूपी करोगे तो समावेशन, जब एक जैसा सब कुछ होगा तो काहे का समावेशी। छात्र लाठी चलाते हैं, असहिष्णु होते हैं दोस्तों, यह तो बहुत बाल केंद्रित वगैरह है। छात्र असहिष्णु होते हैं, अंतर स्वीकार नहीं करते, मारपीट करेंगे, डंडा चलाएंगे दोस्तों, ऐसा थोड़ी होता है। तो छात्र के बारे में बहुत निगेटिव कथन है। D is the right answer दोस्तों। याद करिए मैंने आपको बताया था कि समावेशी शिक्षा में कैसे उसी में मंदबुद्धि बच्चा पढ़ेगा और उसी में कुशाग्र बुद्धि बच्चा कैसे पढ़ेगा, क्योंकि दोस्तों समूह अलग होंगे। जहां हम मंद बुद्धि बच्चे को आसान सवाल देंगे उसी चैप्टर से, क्योंकि वो उसमें उतना ही समय खाएगा और वहीं उसमें पांच गुना सवाल उतने में लगाएगा कौन, कुशाग्र बुद्धि। इसलिए दोस्तों शिक्षण बहुस्तरीय, जैसे इसको लेवल वन का टीचिंग दिया जा रहा है तो उसको लेवल टू, क्योंकि अभी उसको लेवल वन को ही क्रॉस करना है। इसलिए दोस्तों the right answer is D for Denmark. I hope you understand. बहुस्तरीय मल्टी ग्रेडेड शिक्षण, जैसे लेवल वन, जैसे आपने सुना होगा एडवांस्ड मैथ मैथ्स, दोस्तों यही तो कहता है एनसीएफ दो हज़ार पाँच कि गणित में दो तीन लेवल होने चाहिए। निचली कक्षा जैसे बच्चा है भाई लेवल वन लोगे आप, लेवल टू, लेवल थ्री, जैसी रुचि हो उसको उसी हिसाब से पढ़ाया जाए, इसलिए मल्टी ग्रेडेड टीचिंग होनी चाहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में क्या सत्य है दोस्तों, सभी जानते हैं यह तो दोस्तों आप आप खुद देख रहे हो पेपर में लगातार क्वेश्चन आए प्रगतिशील शिक्षा से, और मुझे यकीन है यह चैप्टर आपको बहुत बढ़िया से समझ में आ गया होगा। ऑप्शन ए, शिक्षक सूचना और प्राधिकार के प्रवर्तक होते हैं। बी, ज्ञान प्रत्यक्ष अनुभव और सहयोग से उत्पन्न होता है। सी, अधिगम तथ्यों के एकत्रीकरण और कौशल की प्रवीणता के साथ सीधे मार्ग पर चलता है। डी, परीक्षा मानदंड संदर्भित व बाह्य है। बी, मैंने दोस्तों पहले ही बताया था इसको, तो मतलब इतना आसान हो चुका है कि इसमें हम टाइम भी नहीं लेंगे दोस्तों। शिक्षक सूचना और प्राधिकार के प्रवर्तक होते हैं दोस्तों। हमें बाल केंद्रित शिक्षा देखनी है, न कि गुरु जी को। अधिगम तथ्यों कॉपी पर छाप देने से, कलेक्ट कर देने से, नीली पीली लाइनें लिख देने से कुछ नहीं होता दोस्तों। परीक्षा जब सबके मानदंड एक जैसे होंगे तो काहे की परीक्षा। सही उत्तर है दोस्तों जब खुद से सीखे। देखिए दोस्तों मैंने बोला था ना बच्चा खुद सीखेगा, ज्ञान प्रत्यक्ष अनुभव और सहयोग, मतलब ग्रुप में सीखिए, बातचीत करके सीखिए, कोने में किताब पढ़ने से कुछ नहीं होगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर, मुझे यकीन है इसका ऑप्शन बी है दोस्तों, समझ ही गए होंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बहुबुद्धि। देखिए दोस्तों मैंने हमेशा बोला था इस तरह का आता है, और मैंने आपको ये बताया भी था, क्वेश्चन मैंने हाथ से भी लिख के आपको किया था।
बहुबुद्धि सिद्धांत के संदर्भ में एयरफोर्स के पायलट बनने के लिए कौन सी बुद्धि की आवश्यकता होगी? तो आप समझ ही गए हैं दोस्तों, एयरफोर्स का पायलट, अगर सोचिए लता मंगेशकर वाला, जैसे सोचिए अगर लता मंगेशकर एक एरोप्लेन उड़ाएं, जरा सोचिए, और आपको मतलब भाई वो बोले चलिए भाई आप एरोप्लेन में बैठ जाओ, आपको टिकट नहीं लेना है, पैसा नहीं देना है, मैं उड़ाऊंगी, क्या आप बैठेंगे? <laughs> नहीं दोस्तों, क्योंकि लता मंगेशकर को हम पायलट के रूप में नहीं जानते दोस्तों। उनमें संगीती बुद्धि प्रधान है, उनकी आवाज़ सुरीली है, पर इसका मतलब थोड़ी है कि वो एरोप्लेन चलाएंगी। दोस्तों एरोप्लेन के लोग पायलट में होनी चाहिए स्थानों में घूमने, चलते फिरते, दौड़ती भागती, आसमान में उड़ती गति के लिए योग्यता। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे, मैंने आपको पहले भी क्वेश्चन बताया था, इस बंदे के अंदर कैसी बुद्धि होनी चाहिए। भाषा ही नहीं, यह कवि की तरह दोहे पढ़ता हो नहीं चलेगा, इसको जहाज उड़ाना भी आना चाहिए। So the right answer is गतिक, चलायमान बुद्धि। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह, बुद्धि में, बुद्धि की स्पीयरमैन की परिभाषा में जी कारक क्या है दोस्तों? आनुवंशिक बुद्धि, उत्पादक बुद्धि, सामान्य बुद्धि, डी वैश्विक बुद्धि। देखिए दोस्तों जी कारक का अर्थ क्या है पहले आप जान लें। इसका अर्थ जी कारक है सामान्य कारक, पर इसका अर्थ सामान्य बुद्धि नहीं दोस्तों। उन्होंने कहा कि हमें कुछ चीज़ें समान होती हैं, भले मात्रा में अंतर हो। जैसे उन्होंने क्या बोला कि जी कारक, जैसे भाई हमारे अंदर आ, परिवार के प्रति प्रेम भावना, यह सब में एक जैसी है, यह आनुवंशिकी होती है, पर कोई डॉक्टर बनता है, कोई वकील बनता है, यह जन्मजात नहीं होता, यह हम वातावरण से अर्जित करते हैं, इसलिए उसने उसको एस कारक कहा। आप सुना होगा जी कारक और एस कारक दोस्तों। तो यह कैसी बुद्धि है? आनुवंशिकी बुद्धि। क्या प्लीज आप समझ गए, मुझे कंफर्म करेंगे। जी कारक एक बार देखते हैं, मैं आपको दिखाता हूं कैसे। देखिए ये रहा जी और ए रहा एस। जैसे आप वकील बनते हो तो यह जन्म से नहीं निश्चित है, यह वातावरण, भाई आपके यहाँ वकालत होती होगी तभी तो वकील आप बनेंगे। पर जी कारक जैसे सभी प्रेम की भावना, परिवार के प्रति सुरक्षा, यह सब हम में से हर आदमी में कॉमन है, यह बाई बर्थ हम में होता है दोस्तों, यह हमको सीखना नहीं पड़ता, इसलिए यह कैसी बुद्धि है? जी कारक। और ऐसी बुद्धि को उन्होंने क्या कहा है? आनुवंशिकी बुद्धि। और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह। याद करिए मैंने आपको एक बहुत अच्छे से समझाया था। छिपी हुई वस्तुएं ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु निम्नलिखित में से किस संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता प्राप्त करने लगा है। अब आप खुद क्वेश्चन देखें, आज मुझे इस क्वेश्चन के लिए इस शब्द को बड़ा हाईलाइट करना पड़ रहा है। आप में से कई लोग पूछते हैं कि सर संवेदी, कई लोग कहते हैं सर आ, चलो वैसे मैं चाहूँगा आप देखो, यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया आज मेरे लिए, मेरे लिए क्या आपके लिए भी, मेरे लिए तो नहीं, मैं दोस्तों मैं तो इसे कवर कर चुका हूँ कई बार, पर आप में से कुछ लोग पूछते हैं कि सर, कई बच्चे मुझे भेजते हैं कि सर ये किस अवस्था में आएगा, प्रश्न है क्या, एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं।
छिपी हुई वस्तुएं ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु निम्नलिखित में से किस संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता हासिल कर चुका है। ऑप्शन ए साभिप्राय व्यवहार, बी वस्तु स्थायित्व, सी समस्या समाधान, डी प्रयोग करना। आप ध्यान से देखें दोस्तों, बहुत ध्यान से। मैंने आपको क्या बोला था कि बच्चा खिलौना खेल रहा है और खिलौना उसके पालने से नीचे गिर गया और वह खिलौने को, गिरे हुए खिलौने को नहीं देख पा रहा है, इतना छोटा है वो पलट के नहीं देख सकता, उसको पलटना नहीं आता या उस तरह से वो डरता है कि मैं गिर जाऊंगा, लेकिन वो गला फाड़ के रोता है। क्या? क्योंकि वो जानता है खिलौना ठीक पालने के नीचे है, भले उसको दिखाई नहीं पड़ रहा है। अर्थात याद करिए, वस्तुएं आंखों से ओझल तो होती हैं पर उनका अस्तित्व कभी खत्म नहीं होता। अर्थात इसी को याद करिए, मैंने आपको क्या बताया था, वस्तु स्थायित्व। तो प्रश्न है शिशु मैंने राउंड क्यों किया है, मुझे यकीन है वस्तु स्थायित्व तो आप में से बहुत सारे लोग अब समझ चुके हैं दोस्तों। शिशु ध्यान से सुनेंगे। अब आप खुद सोचिए, शिशु क्या पाँच साल के बालक को कहोगे, शिशु क्या चार साल वाले को कहोगे? नहीं। अब आज तो मुझे यकीन है आप समझ ही गए होंगे। कई लोग कहते हैं सर कि यह पूर्व संक्रियात्मक माता है या मूर्त। आज सारे लोग समझ गए हैं कि यह किस अवस्था में आता होगा, संवेदी पेशी अवस्था। मुझे यकीन है सब लोग समझ चुके हैं दोस्तों। शिशु कोई बच्चा मैक्सिमम रहेगा डेढ़ दो साल तक ही उसे शिशु बोलेंगे दोस्तों। तो ऐसा दोस्तों पियाजे ने अपनी पुस्तक में लिखा है कि लगभग छः महीने में बच्चे में, देखिए दोस्तों मैंने हमेशा बोला, मेरी एक छोटी सी भतीजी है, मैं रोज़ देख रहा हूँ दोस्तों, अभी लास्ट पाँच अप्रैल को उसका बर्थडे था। अभी दोस्तों इसी मतलब जैसे एक मोबाइल को हमने उसके सामने से उठा के तकिए के नीचे रख दिया, वो तुरंत तकिया हटा के मोबाइल ले लेती है। मतलब वो समझ जाती है ये भले नहीं दिख रहा है पर तकिए के नीचे है। अर्थात वस्तुएं गायब नहीं होती, उनका अस्तित्व बना रहता है दोस्तों। और अब आप समझ गए होंगे, आइंदा कभी कंफ्यूज मत होइएगा, यह पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में नहीं पाया जाता, बल्कि किस अवस्था में पाया जाता है, संवेदी पेशी में। और अब दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन, लिंग समानता का मानदंड क्या हो सकता है समाज में? ऑप्शन ए, विद्यालय में पुरुष और महिला शिक्षकों की संख्या की तुलना, तुलना करने से क्या होता है दोस्तों? बी, कक्षा बारह में लड़कियों और लड़कों द्वारा समान संख्या में प्राप्त विशिष्ट योग्यता। सी, कक्षा बारह तक पहुंचने वाले लड़कों और लड़कियों की संख्या में तुलना। सी, छात्राओं के विद्यालय के बाहर आयोजित, थोड़ा छोटा कर दे रहा हूं, आयोजित कार्यक्रमों में भाग लेने की अनुमति दी जाती है कि नहीं। ए, विद्यालय में पुरुष और महिला शिक्षकों की तुलना करने से थोड़ी कुछ होता है यार लिंग समानता, इसमें चेंज लाने की जरूरत है, इसलिए ए हमारा उत्तर नहीं है। बी, कक्षा बारह में समान विशिष्ट योग्यता, कोई जरूरत थोड़ी है कि एक लड़का गणित में 99% पाएगा तो एक लड़की भी 99% पाएगी। भाई वैयक्तिक विभिन्नता होती है, लिंगात्मक अंतर नहीं है तो बौद्धिक अंतर है दोस्तों, इसका लिंग से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए ऑप्शन बी भी गलत है दोस्तों।
कक्षा में विद्यालय से बाहर, अरे दोस्तों विद्यालय से बाहर जो भी प्रतियोगिता आयोजित हो रही है उसमें बालिकाओं की जगह बालिकाएं ही जाएंगी, बालक थोड़ी जाएंगे। इसमें लिंग समानता जैसी क्या बात है दोस्तों। डी नहीं दोस्तों, सही उत्तर है कि अगर दोस्तों हमारे साथ क्या होता है, क्या क्या होगी लिंग समानता, हम बारहवीं के बारहवीं तक बच्चे को तो भेजने के लिए कार खरीद के दे देते हैं, बाइक खरीद के दे देते हैं, बेटा जाओ तुम हमारे परिवार के बारिश हो। बालिका को घर पे रोकने लगे, बेटा तुम चूल्हा चौका सीखो, बेटा तुम पराया धन हो, फला ढेका दुनिया भर का ड्रामा। तो दोस्तों अब इसी स्तर पर अचानक कक्षा में बालिकाओं की संख्या घटने लगती है और बालकों की संख्या क्या होने लगती है, बढ़ने लगती है। बालिकाएं क्लास से गायब होने लगती हैं क्योंकि समाज की दकियानुसी दकियानुसी सोच उनके अध्ययन में बाधा बनती है दोस्तों। अब अगर यही संख्या बराबर पाई जाए तो इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, लिंग समानता ही हुई ना, कि अभिभावक अपने विचारों को बदल रहे हैं कि बालिकाएं और बालक समान हैं, उनकी शिक्षा रुकवानी नहीं चाहिए बालिकाओं की, तभी तो मानी जाएगी लिंग समानता। So the right answer is guys C for Chennai. क्या कि अगर उच्च कक्षाओं में भी बालिकाओं की संख्या बालकों ही जैसी हो तो निश्चित ही माता-पिता की मेंटेलिटी बदल रही है, अभिभावक की दकियानूसी सोच की बालिका को पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है, या बदल रही है कि बालिकाएं भी पढ़ें, वो भी बालकों से मुकाबला कर सकती हैं, आगे बढ़ सकती हैं। और दोस्तों इसी को बोलते हैं लिंग समानता। So the right answer is guys C. आज की दोस्तों यह प्रैक्टिस रियल में बहुत ही दमदार रही है। I hope you understand. आप प्लीज़ मुझे बताएंगे दोस्तों कैसा लगा और कितने हद तक कवरेज हुई है। और अब मैं एकदम टफ लेवल ले रहा हूँ दोस्तों, मैं धीरे धीरे जाता हूँ दोस्तों, यही मुझ में खास रहता है एक बात, मैं धीरे धीरे जाता हूँ। मैं पहले आपको शून्य से शुरू करता हूँ, धीरे धीरे अब हम थोड़ा टफ क्वेश्चंस लेंगे और एक दिन आपको इस प्रैक्टिस से ही CTET निकाल लेना है दोस्तों। बिंदास रहिए, मस्त रहिए। बताएं कैसा लगा दोस्तों, और क्वेश्चंस जो थोड़ा टफ थे जिनको बीच में मैंने व्याख्या दी थी, प्लीज़ उनके लिए कमेंट करेंगे दोस्तों कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों एंजॉय करते with this I R P Mishra would like to close you guys. Thank you.